Friends, welcome to Radiant Competition Classes. और मैं आज आप लोगों को बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना देने जा रहा हूं। जैसे देखिएगा, इसमें कह रहा है कि प्रथम इंटर स्तरीय की सीटें भरने को 20 से प्रदर्शन। इसमें दो बातें हैं दोस्तों। पहला तो है कि प्रथम इंटर स्तरीय की सीटें भरना है और दूसरा है कि जो BSSC CGL-3 है उसमें एडिट करने की मांग को लेकर 20 जुलाई को सुबह 11 बजे प्रदर्शन किया जाना है। तो निश्चित रूप से ये सभी बच्चों के हित के लिए होगा। जैसे देखिएगा, प्रथम इंटर स्तरीय नियुक्ति परीक्षा की सभी सीटों को भरने और CGL-3 में एडिट का ऑप्शन देने की मांग को लेकर 20 जुलाई को सुबह 11 बजे से राष्ट्रीय छात्र एकता मंच के नेतृत्व में बिहार कर्मचारी चयन आयोग कार्यालय के बाहर हजारों अभ्यर्थी प्रदर्शन करेंगे। राष्ट्रीय छात्र एकता मंच के अध्यक्ष छात्र नेता दिलीप कुमार ने शनिवार को बताया कि 8 साल बाद सचिवालय सहायक व तृतीय स्नातक स्तरीय बहाली इस वर्ष आई है। फॉर्म भरने में एडिट का ऑप्शन नहीं दिया गया है, इस कारण जिन अभ्यर्थियों से फॉर्म भरने में गलती हो गई है वे सुधार नहीं कर पाए हैं। आपको पता होगा कि जरा सा भी इसमें त्रुटि रह जाने के बाद आप लोगों को भले पीटी पास कर जाइएगा, मेंस पास कर जाइएगा, लेकिन जो जिस समय काउंसलिंग होगा उस समय आपको छांट दिया जाएगा। तो ऐसे भी हम लोग जानते हैं कि सभी, चाहे बीपीएससी हो, चाहे दारोगा वाला एग्ज़ाम हो, चाहे कोई भी जो हो एग्ज़ाम होता है, या फिर अभी अभी जैसे देखिएगा कि अप्लाई चल रहा है इसका डीएलएड का प्रवेश परीक्षा का, तो उसमें भी EDIT OPTION दिया है, लेकिन BSSC CGL-3 में EDIT OPTION नहीं दिया। एक तो 7 साल 8 साल बाद वैकेंसी आती है, उसके बावजूद भी इसमें एडिट का ऑप्शन नहीं दिया जाता है। तो ये छात्रों के साथ बिल्कुल ही अन्याय है। कोई भी छात्र इस अन्याय को बर्दाश्त नहीं कीजिए। और 20 जुलाई को निश्चित रूप से हमारे छात्र नेता दिलीप कुमार हैं, दिलीप कुमार के नेतृत्व में जो आंदोलन होने वाला है, आप मैक्सिमम स्टूडेंट्स, चूँकि ये कोई गलत नहीं है, ये एक फैक्ट है, फैक्ट को यानी कि अपने अधिकार की मांग के लिए आंदोलन करना कोई गलती या अपराध नहीं होगा। तो निश्चित रूप से जो है 8 साल के बाद दिया है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ त्रुटि रह गया है। तो एडिट का ऑप्शन वैसे सभी एग्जाम में दिया जाता है, लेकिन BSSC CGL-3 में इरादतन ही लोग नहीं दे रहे हैं, इसलिए इन लोगों के खिलाफ जो आंदोलन रखा गया है 20 जुलाई को, मैक्सिमम स्टूडेंट इसमें भाग लीजिए ताकि जो है ये इसमें एडिट का ऑप्शन दे। और यही नहीं, 14 से 22 इसमें भी 8 साल के बाद इंटर स्तरीय परीक्षा का जो नियुक्ति किया जा रहा है उसमें 13,120 सीट था, लेकिन अभी जो है पूरा सीट को नहीं भरा गया है दोस्तों। तो जो लगभग 1700-1800 सीट खाली बचा हुआ है, हर हाल में उनका सेकेंड लिस्ट निकाले और बाकी लोगों को यानी 13,120 सीट फुल करे। इसी दो बातों को, इन्हीं दो बातों के संदर्भ में जो है 20 जुलाई को 11 बजे मैक्सिमम स्टूडेंट्स मिलकर छात्र नेता दिलीप कुमार का साथ दीजिए, ताकि जो है आयोग ये दोनों पर कोई ना कोई सॉल्यूशन निकाले। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।